हेलो दोस्तों, मैं हूं ऋषिकेश और आप देख रहे हैं Sports Kop. और आज इस video में मैं आपसे बात करने वाला हूं IPL 2024 के मुकाबले की, जो कि खेला जाएगा Lucknow Super Giants versus Chennai Super Kings के बीच में लखनऊ के एकाना स्टेडियम के अंदर 19 April को शाम के साढ़े सात बजे से। और इस मुकाबले का लाइव टेलीकास्ट होने वाला है Star Sports नेटवर्क और Jio Cinema के ऊपर। अगर मैं आपसे बात करता हूं पिच रिपोर्ट के बारे में, तो वैसे इस साल काफी अच्छी रही है लखनऊ की पिच बल्लेबाजी करने के लिए, लेकिन ये बात हमने देखी है जो स्लोअर बॉल्स उनको खेलना थोड़ा सा टफ होता है, लेकिन टीम टॉस जीतकर पहले गेंदबाजी करना चाहेगी इस मुकाबले के अंदर। सबसे पहले मैं आपसे बात करता हूं Lucknow Super Giants के बारे में, जिन्होंने अपने छह में से तीन मुकाबले जीते हैं और पिछले दोनों ही मुकाबलों के अंदर लखनऊ को हार झेलनी पड़ी। तो इस मुकाबले के अंदर ये टीम वापसी करना चाहेगी। दिक्कत मुझे लग रही है इस टीम की बल्लेबाजी के अंदर। केएल राहुल इस टीम के कैप्टन है, पर इस साल वो कोई बड़ी पारी नहीं है राहुल के बल्ले से। हर साल IPL के अंदर राहुल काफी कमाल खेलते हैं। पिछले मुकाबले में उन्होंने अच्छा कैमियो खेला, पर मुझे लगता है राहुल को एक बड़ी पारी खेलने की जरूरत है। निकोलस पूरन इस टीम के सबसे अच्छे बल्लेबाज है, काफी कमाल फिनिश कर रहे हैं इस मुकाबले के अंदर। फिर एक बार पूरन अच्छा करना चाहेंगे, लेकिन सेम बात लागू होती है मार्कस स्टोइनिस के ऊपर भी। नंबर चार पे बैटिंग करते मार्कस स्टोइनिस, उनको भी लंबी पारियां खेलनी पड़ेगी इस टीम के लिए, बहुत बड़े प्लेयर हैं। क्विंटन डिकॉक ने दो काफी अच्छी नॉक्स खेली, पर छह में से दो पारी क्विंटन डिकॉक के लिए काफी नहीं है, उनको भी अच्छा करना पड़ेगा। तो ऑल एंड ऑल इस टीम को बैटिंग के अंदर काफी इंप्रूवमेंट दिखाने की जरूरत है। गेंदबाजी भी उतनी कुछ खास नहीं है। मोहसिन खान ने पिछले मुकाबले के अंदर दो विकेट निकाले थे, काफी अच्छी बात है, कंटिन्यू करना चाहेंगे। लखनऊ के मैदान पे यश ठाकुर का रिकॉर्ड भी काफी अच्छा है, पांच विकेट निकाले थे इसी मैदान के ऊपर, उनको विकेट्स निकालने पड़ेंगे। और मुझे रवि बिश्नोई ने काफी ज्यादा डिसअपॉइंट किया, मुझे लग रहा था वो बहुत सारे विकेट निकालेंगे, लेकिन रवि बिश्नोई को विकेट मिल नहीं पाए। तो पूरी लखनऊ की टीम को इंप्रूव करने की जरूरत है, और खासकर जब सामने चेन्नई जैसी टीम होगी ना, इस टीम को लेवल ऊंचा करना पड़ेगा। लखनऊ के लिए ओपन कर सकते हैं केएल राहुल और क्विंटन डिकॉक। नंबर तीन के ऊपर आपके आएंगे दीपक हुड्डा, नंबर चार के ऊपर मार्कस स्टोइनिस, नंबर पांच पे आयुष बादोनी, नंबर छह पे निकोलस पूरन, नंबर सात पे कृणाल पांड्या, फिर मोहम्मद अरशद खान, मोहसिन खान, यश ठाकुर और रवि बिश्नोई। तो ये टीम हो सकती है लखनऊ की, और नवीन उल हक या फिर शमार जोसेफ में से किसी एक को एज एन इंपैक्ट प्लेयर खेलने का मौका मिल सकता है। अब मैं आपसे बात करता हूं Chennai Super Kings के बारे में, जिन्होंने बहुत ही कमाल की वापसी करी और पिछले मुकाबले में टीम ने मुंबई इंडियंस को वानखेड़े स्टेडियम में हराया। और बड़ी बात यह थी टीम ने टारगेट को डिफेंड किया, डिफेंड बहुत कम होता है वानखेड़े के अंदर, तो ये टीम बहुत ही शानदार फॉर्म में है। तो पहले टीम की गेंदबाजी के बारे में बात कर लेता हूं। पिछले मुकाबले के अंदर जिस तरह से मथीशा पथिराना ने गेंदबाजी करी, देखकर मजा आ गया। वो श्रीलंका के लिए चाहे कैसा भी खेलते हो, चेन्नई के लिए हमेशा कमाल करते हैं। शार्दुल ठाकुर ने अपनी एक्यूरेसी से मुझे काफी इंप्रेस किया पिछले मुकाबले में, उनकी वाइड यॉर्कर्स बहुत शानदार थी, स्लोअर बॉल्स पे अच्छे डालते हैं। और तुषार देशपांडे की गेंदबाजी भी बहुत ही शानदार रही है इस टीम के लिए, विकेट्स निकालते हैं, इकोनॉमिकल रहते हैं। तो गेंदबाजी के अंदर मुझे चेन्नई फाइनली काफी अच्छे फॉर्म के अंदर दिखाई दे रही है। बैटिंग में तो शिवम दुबे एक अलग लेवल पे चल रहे हैं, हर मुकाबले में शिवम दुबे आते हैं और ऐसे लंबे लंबे छक्के मारते देखकर मजा आ गया। जो इंटेंट दिखाया दुबे ने बहुत ही कमाल का है। पिछले मुकाबले के अंदर ऋतुराज गायकवाड़ भी फॉर्म में आ गए। पिछले दोनों मुकाबलों के अंदर गायकवाड़ ने अच्छी बल्लेबाजी करी, कप्तान है इस टीम के। गायकवाड़ की कप्तानी भी काफी अच्छी है और बल्लेबाजी भी काफी अच्छी है। और महेंद्र सिंह धोनी ने तो तीन छक्के मारकर कमाल ही कर दिया था पिछले मुकाबले के अंदर। अगर वो इस तरह से फिनिश करते रहेंगे चेन्नई के लिए तो इससे अच्छी बात कोई हो ही नहीं सकती। हालांकि डेरिल मिचेल, अजिंक्य रहाणे, रचिन रविंद्र ये लोग फॉर्म में नहीं, अगर ये भी बाय चांस फॉर्म में आ गए तो चेन्नई को रोकना नामुमकिन हो जाएगा। चेन्नई के लिए इस मुकाबले में ओपन कर सकते हैं ऋतुराज गायकवाड़ और रचिन रविंद्र। नंबर तीन पर अजिंक्य रहाणे, नंबर चार पे शिवम दुबे, नंबर पांच पे डेरिल मिचेल, नंबर छह पे एम एस धोनी, नंबर सात पे समीर रिजवी, फिर रविंद्र जडेजा, शार्दुल ठाकुर, तुषार देशपांडे और मुस्तफिजुर रहमान। तो ये टीम हो सकती थी चेन्नई की। और जो मथीशा पथिराना है एज एन इंपैक्ट प्लेयर खेल सकते हैं। आप कमेंट करके बताओ कि ये मुकाबला कौन सी टीम जीतेगी। अगर मैं दोनों टीमों को कंपेयर करता हूं तो एस तो मुझे इस मुकाबले के अंदर Chennai Super Kings के लिए लगती है। उम्मीद करता हूं वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, लगी तो लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिए चैनल को इस तरह वीडियोस देखने के लिए। मुलाकात होगी आपसे अगले वीडियो में, और याद रखिएगा Sports नहीं तो कुछ नहीं।